नमस्कार, आदाब, आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हकीम साहब ने एक मुहिम की शुरुआत की है जिसके तहत हम अलग-अलग सिटी में जा रहे हैं, अपने पेशेंट से मुलाकात कर रहे हैं। लखनऊ गए हम लोग, दुबई गए, दिल्ली गए, मुंबई गए और आज मैं जहाँ पे मौजूद हूँ वो शहर है बैंगलोर। और बैंगलोर में मैं अपने तमाम पेशेंट से मुलाकात कर रही हूँ, जान रही हूँ उनकी सेहत का हाल। तो बैंगलोर में आज मैं जिनके घर पे मौजूद हूँ उनका नाम है बीबी सारागुरानी जी। तो चलिए मिलकर उनका स्वागत करते हैं, जानते हैं उनकी सेहत का हाल। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका, इस्तकबाल है।
शुक्रिया आपका।
मैम, सबसे पहले तो आपकी उम्र जानना चाहूँगी।
मेरी उम्र 76 है।
ठीक है, और ये जगह कौन सी है मैम बैंगलोर की?
बेंगलोर में ये जगह जो है ना, यलहंका रोड,
हम्म, हम्म।
कोगिलू क्रॉस है।
ठीक है, आप हकीम साहब से कैसे जुड़ी?
मैं टीवी से जुड़ी, राह नजात ऐसे प्रोग्राम देखती थी मैं, तो मुझे अच्छा लगा और घरेलू इलाज है पूरा, तो उससे मुझे अच्छा लगा, मैं इससे जुड़ गई।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, ठीक है, आपको क्या तकलीफ़ थी?
उसके मुझे डायबिटिक थी, मुझे डायबिटिक के मैं एलोपैथिक दवाई लेती हूँ, फिर भी मैं इस ये तो अच्छी चीज़ है ना बगैर एलोपैथिक दवा के, तो ये भी मैं शुरू की।
हम्म, हम्म, जी जी।
सबसे पहले तो मुझे जैतून का सिरका बताए वो, जैतून का सिरका तो मुझे मैं उस वक्त सऊदी में थी, मुझे मिला नहीं वहाँ पर, तो मैं हुबली आके वहाँ से आपके ऑफिस दवाखाने से मंगा ली, तो वो शुरू की तो मुझे आराम लगने लगा।
हम्म, ठीक। हम्म, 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 हम्म,
फिर सबसे पहले उसके बाद में मैं चूरन खाना शुरू की हूँ, वो छः चीज़ों का चूरन है देखिए वो, तो धनिया, मेथी, ज़ीरा, सौंफ, सोंठ वगैरह, उससे भी मुझे बहुत आराम लगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
हर साल बीमार होती थी मैं, ये खाने की वजह से मुझे अब अल्लाह के फजल से सब आराम है।
ठीक।
तीन साल से मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ, शुगर भी मेरा नॉर्मल हो रहा है अभी।
हम्म, हम्म,
और साथ ही मैं वो गोंद जामुन भी आ, ले ली हूँ, तो वो ले रही हूँ।
ठीक है। हम्म,
और चलबूजे का गोंद मंगा के मेरी बहू को दी हुई इम्यूनिटी के लिए।
अच्छा।
नमक जैतून ले रही हूँ, उसमें तो नौ बीमारियों का इलाज है बोल रहे हैं ना, तो वो भी मैं शुरू की।
हम्म, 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 हम्म। तो इससे पहले भी कोई ट्रीटमेंट आपने लिया था या सीधा हकीम साहब से जुड़ी आप?
और नहीं, मैं एलोपैथिक, उसके बाद में हकीम साहब, मैं कोई अब तक कोई भी Unani आयुर्वेदिक दवाई अभी तक नहीं ली, मैं सिर्फ हमारे हकीम साहब की ही ली हूँ।
हकीम साहब की दवाई ले।
और वो बहुत अच्छी भी लगी मुझे कि घरेलू घर में सब कुछ मिलता है, साइड इफेक्ट नहीं होता कुछ भी इसका, तो अपने एलोपैथिक दवाई के साथ मैं ले सकती हूँ ये भी।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपके साथ जो और लोग भी जुड़े हुए हैं, उन तक भी आपने नुस्खे बताए?
हाँ, मैं क्या की बाद में मेरे पड़ोसी को भी दी ये, ये दवाइयाँ, तो वो भी, उनका भी थायराइड कम हो गया, मेरा थायराइड भी कम हो गया और मेरा थायराइड अभी गोली भी कम कर दी है डॉक्टर।
अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। थायराइड के लिए क्या अपनाती थी आप?
वो थायरोनॉर्म सेवेंटी फाइव एम जी
अच्छा।
रोज़ एक लेती थी सुबह में, डॉक्टर साहब कम कर दिए अभी।
तो हकीम साहब की क्या दवाई ली आपने?
हकीम साहब की वो धनिया, धनिया, आंवला, मेथी, ये उसी चूरन में मैं साथ में लेती थी, वो बना के रखी हूँ मैं, और उनको भी बना के दी मेरे पड़ोसी को, उनका भी नॉर्मल हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता।
अच्छा, उससे हो गया। हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और अलसी भी लेती हूँ मैं।
नॉर्मल हो रहा है। अच्छा, अलसी भी लेती हैं। तो घर में ही सारी चीज़ें आप बना लेती हैं जितने नुस्खे बताते हैं हकीम साहब?
सब घर में बना लगा, घर में सब बना लेती हूँ। मेरे बेटे के लिए भी वो पेट खराब रहता था तो उसको भी मैं मंगवा के दी।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
और बेल पत्थर का मुरब्बा, वो तो आपके यहाँ नहीं मिला मुझे, आप नहीं बनाते बोले हो, तो मैं बम्बई में दूसरे जगह से लेके ही।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। आराम मिला उस?
हाँ, उनको आराम है अभी।
आराम है।
और एक उनके दोस्त हैं, वो भी दमाम में हैं, उनको जोड़ों का दर्द बहुत था, तो गोंद सिया मंगा के दी मैं उनको, उनका रिजल्ट वही अभी आया नहीं, देखना है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। कैसे रिजल्ट मिले? अच्छा, कब से ले रहे हैं?
वो एक तीन महीने हुए उन्होंने लेके, अब तीन महीने के बाद में ही देखना ना रिजल्ट इसका।
हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा, आप लोगों ने अभी सब्र किया हुआ है।
हाँ हाँ, तीन महीने तक। और वैसे भी Unani दवाई फ़ौरन इफेक्ट नहीं करते, तो उसके लिए टाइम चाहिए Unani आयुर्वेदिक की दवाएं, तो जिसको सब्र है और यकीन है वही इस्तेमाल करना बेहतर है।
जी, जी, जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल, बहुत सही बात आपने कही है, क्योंकि यही बात हम अपने प्रोग्राम के ज़रिए दर्शकों को कहते हैं, सब्र कर सकते हैं तो Unani अपना सकते हैं। बिल्कुल। तो मैम, पहले की ज़िंदगी और अब की ज़िंदगी में कितना फ़र्क है?
सब्र और बहुत फ़र्क हुआ है मुझे, बहुत फ़र्क हुआ है। मैं अपने आप को हल्की फुल्की महसूस कर सकती हूँ, मैं घर में पूरा काम कर सकती हूँ उससे, और कोई प्रॉब्लम अल्लाह के फजल से मुझे कुछ भी नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
सर्दी खांसी कुछ ना कुछ होता ही रहता था मुझे, उल्टी वगैरह ऐसे, हर साल बीमार होती थी।
बिल्कुल। हम्म।
अब तीन साल से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत आराम हूँ मैं। ये दवाइयाँ इस्तेमाल कर, सबको बोलती हूँ मैं ये खाओ, लेकिन सब्र करो।
हम्म।
जितना हम अल्लाह में यकीन करते हैं उतनी दवाइयों पर, डॉक्टरों पर भी यकीन करना चाहिए।
आप हकीम साहब से जुड़ी तो ये मन में विश्वास कैसे आया कि मुझे इनकी दवाई एक बार अपनानी चाहिए और ये Ghrelu Nuskhe असरदार हो सकते हैं?
डॉक्टर साहब का बेगर्ज है, पुरखलूस बोलने का अंदाज़, आ, ये मुझे बहुत पसंद आया।
हम्म, हम्म,
और बग़ैर किसी वो ऐसे लालच के कोई बात नहीं करते वो, बिल्कुल खुल मखलूसाना अंदाज में वो बताते हैं, ऐसी चीज़ें लो तो ऐसी चीज़ें ही हैं वो जो कुछ भी पैसा ही नहीं लगता उसके अंदर कुछ भी।
हम्म, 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 हम्म,
अब हम डॉक्टर के पास जाओ तो बात करेंगे तो पाँच सौ रुपये लेता है डॉक्टर, भी इससे बेहतर है कि ये जब चल रहा है ये काम, और ये इसमें अल्लाह की रहमत भी है, हुजूर की शिफा भी है और हमारे डॉक्टर सबका खुलूस भी है इसके अंदर।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें हमको यकीन दिलाती हैं, इसलिए मैं ये चीज़ें इस्तेमाल करती हूँ।
हुँ, हुँ।
सबको भी यही चीज़ें हमारे इस्लाम में भी है, हुजूर की तिब्बे नबी बोलते हैं उसको, वो ये सब सारी चीज़ें इस हुजूर हमारे डॉक्टर सब की दवाइयों में है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी, जी। तो मैम हकीम साहब से कभी आपकी बात हो पाई है?
एक ही बार हुई थी, बड़ी मुश्किल से, लगता ही नहीं आपके हकीम साहब का फ़ोन, उसकी मुझे बहुत शिकायत है।
<chuckles> मैम अगर हम भी कॉल लगाएँगे तो हमारा भी नंबर नहीं लग पाता।
क्या बहुत सारे लोग फ़ोन करते और लंबी लंबी बातें करते, तो ज़रा उनको भी बोर होता है।
जी।
इतनी कितनी देर तक प्रोग्राम करते हैं वो, चार पांच प्रोग्राम करते हैं, तो हो सकता है।
हुँ, हुँ।
और कभी कभी दुबई इधर उधर जाते हैं बोलते हैं, तो चाह रहे तो अब आपके आप सब लोग हैं ना, आपसे मैं आ, बोल लेती हूँ और रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमें कोई बेहतर दवा बताओ इससे, तो वो बता देते हैं और किस तरह इस्तेमाल करना बता देते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ, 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 हुँ।
काफ़ी है मेरे लिए, मैं अच्छी हूँ, आराम हूँ।
नहीं मैम, हम आपकी बात ज़रूर उनसे कराएँगे, लेकिन आप अपने मन की कोई बात अगर हकीम साहब को कहना चाहती हों, इस इंटरव्यू के ज़रिए कह सकती हैं। जब हम दिल्ली जाएँगे आपका इंटरव्यू लेके, तो हकीम साहब ही सबसे पहले आपका ये इंटरव्यू देखेंगे।
<laughs> शुक्रिया। नहीं, डॉक्टर साहब के बारे में क्या कहना, सूरज को चिराग दिखाने के बराबर है वो, और उनका खुलूस, उनकी मेहनत, जो बेगर्ज़ खिदमत कर रहे हैं लोगों की, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हुँ। बिल
और इसी तरीके से वो खुलूस से लोगों की खिदमत करते रहें, मैं यही चाहती हूँ।
हुँ।
बहुत सारे लोग पैसा इतना बर्बाद करते हैं डॉक्टरों के पास जाके, अगर ये अब डॉक्टर साहब की दवाएं इस्तेमाल करेंगे तो उनको हमेशा के लिए बीमारियों से निजात मिलेगी,
हुँ। बिल्कुल।
है ना। वो बताते हैं गर्म पानी पियो, ये सब बताते हैं ना, मैं पूरा फॉलो करती हूँ, गरम गरम पानी ही पीती हूँ मैं हमेशा।
तो मैम आप हुँ। तो सारी चीज़ें आप लिख लेती हैं?
हाँ, मैं डायरी में लिख लेती हूँ पूरे नुस्खे उनके, लिख के देखती रहती हूँ।
जी। हुँ, हुँ।
जो भी नुस्खा मुझे बराबर मालूम है मेरे बच्चों के लिए, तो मैं उनको बोल देती हूँ देखो ये चीज़ें लो।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो ज़बान की लड़खड़ाहट भी कुछ लोगों को तोतलापन वगैरह सा रहता है, उसकी भी एक दवाई बताए, वो भी दी हूँ मैं।
हुँ, हुँ, हुँ। वो दवाई याद है आपको?
और ये आ, इसमें शहद में काली मिर्ची और आ, रोज़ का एक कतरा, रोज़ एसेंस का, वो पिला देती हूँ सुबह में।
हुँ। हुँ। ठीक है। मैम जो अ, आपको देख रही हैं लेडीज़ या फिर जो जेंट्स भी आपको सुन रहे हैं और आपकी उम्र 75 प्लस है और बहुत अच्छा लग रहा है आपको देख के, आपके चेहरे की रौनक देख के, आपको सेहतमंद देख के। तो जो आपको भी सुन रही हैं महिलाएँ, आपकी उम्र की बहुत सारी बीमारियों से परेशान हैं, दवाइयाँ खा-खा के परेशान हो चुकी हैं, कोई रिज़ल्ट उन्हें नहीं मिल रहा है, Unani की तरफ अभी तक नहीं आई हैं, उन्हें आप क्या कहेंगी?
मैं तो कहूँगी कि वो Unani का ही इलाज ज़्यादा करें, क्योंकि इसमें उनको Ghrelu Nuskhe मिलते हैं जिससे कोई ख़र्च नहीं होता, बस वो मेहनत करके ज़रा घर में बना लेंगे तो ठीक है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और हो सकता है ज़रा देर होता है इसका असर, लेकिन देर आयत दुरुस्त आयत।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल।
तो इससे वो लोग, और जैसा कि डॉक्टर साहब बोलते रहते हैं, हिदायत देते हैं, गर्म पानी पियो, वॉकिंग करो, ये सब जो बोलते हैं उसको फॉलो करें और सेहतमंद रहें।
हम्म। जी, तो आपके साथ घर में और कौन-कौन रहता है?
मेरे घर में यहाँ पर मेरे मेरा बेटा रहता है और बहू और तीन बच्चे रहते हैं।
हम्म।
मैं हुबली में रहती हूँ, ताजनगर उनकल में, वहाँ मैं आती जाती रहती हूँ मेरे बेटे के पास इधर।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है, तो बच्चे जब आपको देखते हैं बिल्कुल सेहतमंद, तो उनका क्या रिएक्शन हो
है बहुत परेशान, पिछले तीन साल से बहुत परेशान थे वो सब, वो अपनी ड्यूटी छोड़ के मेरी खिदमत में लगे रहते थे।
हम्म। हम्म, हम्म।
अभी तीन साल से अल्लाह के फजल से, अल्लाह की मेहरबानी से, हुजूर हुजूर की शिफा से, हमारे हकीम साहब की खुलूस नीयत से जब दवाई देते हैं, उससे मैं बहुत अच्छी हूँ। और मैं सबको कहूँगी कि उनकी दवाएं इस्तेमाल करो।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने अपने घर हमें बुलाया और आपकी सेहत का हाल जान के भी हमें बहुत खुशी हुई। हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको ढेर सारी दुआएं मैम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
आपका भी शुक्रिया जो आप मेरे लिए यहाँ तक तशरीफ़ लाए और मेरा हाल चाल पूछा। इस बहाने आपको देखने का, बोलने का और लोगों को बताने का भी मौका मिला कि Unani दवाओं में कितनी शफा है, आप उसको इस्तेमाल कीजिए।
नहीं मैम, ये हमारा सौभाग्य है कि हम आपसे मिले और आपके ज़रिए कितने सारे लोग अब ये समझ पाएंगे कि Unani ट्रीटमेंट कितना बेहतर है। शुक्रिया मैम।
सही बात है, शुक्रिया।
तो दर्शकों देखिए, आप सभी ने सुना कि आप अपना ख्याल खुद ही घर बैठे-बैठे रख सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको विश्वास करना होता है, आपको एक कदम आगे बढ़ाना होता है। घर बैठे-बैठे आप खुद का ख्याल खुद ही रख सकते हैं घरेलू नुस्खों के ज़रिए, Unani ट्रीटमेंट के ज़रिए। अगर आपको भी मिला है हकीम साहब के किसी नुस्खे से फ़ायदा, किसी दवाई से फ़ायदा, तो आप लोग भी अपने घर हमें इनवाइट कर सकते हैं। तो आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। अब मुझे भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।